तो Marvel स्टूडियोज मूवीज की दुनिया का बेताज बादशाह है और ऐसा इसीलिए क्योंकि जितनी कमाई Marvel की मूवीज करती है उतनी ज्यादा कमाई और दूसरी किसी भी फ्रेंचाइजी की मूवीज नहीं करती। और अगर इनमें भी हम स्पेशली एवेंजर्स मूवीज की बात करें तो Marvel की एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर और एवेंजर्स एंड गेम पूरी दुनिया की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मूवीज में से एक है। लेकिन मूवीज से हटकर जहां बात सीरीज की आती है वहीं पर Marvel का हाथ थोड़ा सा ठंडा पड़ जाता है और ऐसा इसीलिए क्योंकि Marvel जितना अच्छा काम अपनी मूवीज में करता है वो उतना बेहतरीन काम अपनी सीरीज में नहीं कर पाता। बट हालांकि बेशक से Marvel की ज्यादातर सीरीज कुछ खास ना रही हो, लेकिन तब भी उनमें कुछ ऐसी सीरीज भी शामिल है जो कि सच में बहुत कमाल की है। और ये सारी सीरीज जो कि Marvel की अच्छी सीरीज है उनकी ना सिर्फ स्टोरी और क्वालिटी अच्छी है बल्कि उसके साथ ही वो फैंस को भी काफी पसंद आई है। सो इसीलिए चलिए आज की इस वीडियो के अंदर हम Marvel की सारी अच्छी सीरीज की बात करते हैं और उन सभी की रैंकिंग करते हुए इस बात का पता लगाते हैं कि Marvel ने अब तक जितनी भी सीरीज बनाई है उनमें से टॉप टेन बेस्ट सीरीज कौन कौन सी है। सो ये वीडियो काफी अच्छी होने वाली है, इसलिए आप सभी इसे पूरा एंड तक जरूर देखें। एंड अगर आप में से किसी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें और सब्सक्राइब बटन के बगल के बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर लें ताकि हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहे। तो फिर आइए अब हम बिना किसी देरी के आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि इसी महीने की 15 तारीख को इंडिया के अंदर कुंफू पांडा 4 रिलीज हो रही है और ये मूवी कुंफू पांडा सीरीज की चौथी मूवी होने वाली है और इससे पहले भी कुंफू पांडा की तीन और मूवीज आ चुकी हैं। तो ऐसे में अगर आप सभी कुंफू पांडा के फैंस हैं और अगर आप सभी कुंफू पांडा के ऊपर वीडियोस देखना चाहते हैं, कुंफू पांडा के यूनिवर्स को समझना चाहते हैं या फिर पुरानी मूवीज के एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं तो आप इसके लिए हमें कमेंट्स में बता सकते हैं। या फिर अगर आप सभी को ये जानना हो कि कुंफू पांडा यूनिवर्स के अंदर सबसे पावरफुल कैरेक्टर्स कौन है या फिर वहां पर कितने तरह के खास कुंफू एग्जिस्ट करते हैं तो आप इन सब बारे में भी हमें कमेंट्स के अंदर बता सकते हैं। आपको बस कमेंट्स के अंदर कुंफू पांडा लिखना है क्योंकि सिर्फ इतने कमेंट से ही हम ये समझ जाएंगे कि आपको कुंफू पांडा के ऊपर वीडियोस देखनी है। बट हाँ, अगर आप सभी को किसी स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर वीडियो देखनी है तो आप उस टॉपिक का नाम भी कमेंट्स के अंदर बता सकते हैं। कमेंट ज्यादा आएंगे तो वीडियो जरूर आएगी। तो चलिए अब इसके बाद वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर टेन, द पनिशर। तो पनिशर Marvel का एक काफी पॉपुलर कैरेक्टर है एंड इसीलिए जब Marvel ने इसके ऊपर एक पूरी टीवी सीरीज बनाई तो फिर वो टीवी सीरीज भी लोगों को बहुत पसंद आई। पनिशर की टीवी सीरीज रिलीज हुई थी साल 2017 के अंदर और अब तक इस सीरीज के टोटल दो सीजन आ चुके हैं। एंड अगर बात करें इस सीरीज की स्टोरी की तो इसके अंदर हमें एक ऐसे आदमी की स्टोरी दिखाई गई है जिसका नाम फ्रैंक कासल होता है। फ्रैंक कासल अपनी फैमिली के साथ बहुत खुश होता है, लेकिन एक दिन अचानक से कई सारे गुंडे उसकी पूरी फैमिली को मार देते हैं और फिर इसीलिए फ्रैंक कासल अपनी फैमिली को खोने के बाद ही उन सभी दुश्मनों को ढूंढ ढूंढ कर मारता है एंड उन सभी से अपनी फैमिली का बदला लेता है। ये सीरीज पूरी तरह से आर रेटेड है और इसीलिए इस सीरीज के अंदर भर भर के खून खराबा और वॉयलेंस दिखाया गया है। बट हाँ, सीरीज की स्पेशल बात यह है कि इतना ज्यादा वॉयलेंस होने के बाद भी इस सीरीज की क्वालिटी कहीं पर भी ड्रॉप नहीं होती। इस सीरीज की IMDb rating 10 out of 8.4 है और इसे रोटन टोमेटोज के ऊपर 65% की रेटिंग्स दी गई है। लेकिन हाँ, अगर आप लोग उनमें से हैं जो कि रेटिंग्स की नहीं मानते और किसी भी सीरीज को खुद देखकर जज करते हैं तो मेरी मानो और इस सीरीज को जरूर देखो, क्योंकि मैं आपको श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ कि यह सीरीज आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगी।
Number nine Falcon and the Winter Soldier. तो Falcon and the Winter Soldier Disney Plus के ऊपर स्ट्रीम होने वाली Marvel की दूसरी सीरीज है, जिसे Marvel ने बनाया था वांडा विजन के बाद। ये सीरीज रिलीज हुई थी साल 2021 के अंदर एंड अभी तक सिर्फ इसका एक ही सीजन रिलीज हुआ है। हालांकि अगर बात करें सीरीज की स्टोरी की तो इस सीरीज के अंदर हमें एवेंजर्स एंड गेम के बाद के इवेंट्स दिखाए गए हैं, जहां पर हम ये देखते हैं कि फैल्कन और विंटर सोल्जर दोनों ही अपनी अपनी लाइफ के अंदर कैसे स्ट्रगल्स करते हैं और एक सुपर हीरो होने के बावजूद भी किन किन चीजों को झेलते हैं। बट इसके साथ ही सीरीज के अंदर फैल्कन और विंटर सोल्जर दोनों का डुओ काफी अच्छे से दिखाया गया है और इसके साथ ही ये सीरीज फैल्कन को नया कैप्टन अमेरिका बनाने के लिए भी एक सेटअप का काम करती है एंड सीरीज का एंड आते आते फैल्कन पूरी तरह से नया कैप्टन अमेरिका बन भी जाता है। सीरीज की अगर रेटिंग्स की बात करें तो इस सीरीज को 85% रोटन टोमेटोज की रेटिंग मिली है और वहीं IMDb ने इस सीरीज को 10 में से 7.1 की रेटिंग दी है। Number eight Iron Fist. तो आयरन फिस्ट को भी Marvel की बहुत ही बेहतरीन सीरीज मानी जाती है, जो सीरीज बेस्ड है Marvel के कैरेक्टर आयरन फिस्ट के ऊपर। आयरन फिस्ट की सीरीज रिलीज हुई थी साल 2017 के अंदर और इसके भी अब तक दो सीजन आ चुके हैं। लेकिन हाँ, बेशक से उस टाइम पर इस सीरीज की व्यूअरशिप कम हो, लेकिन तब भी जिन्होंने भी सीरीज को देखा था उन सभी को ये सीरीज बहुत पसंद आई थी एंड ऐसा इसीलिए क्योंकि इसकी स्टोरी काफी अच्छी है। Number seven Wanda Vision. तो Marvel ने जब डिज्नी प्लस के ऊपर अपनी सीरीज को स्ट्रीम करना स्टार्ट किया था तब उस टाइम पर ये वांडा विजन Marvel की पहली सीरीज बनकर सामने आई थी। ये सीरीज रिलीज हुई थी साल 2021 के अंदर और जैसा कि इसके नाम से पता लग रहा है कि इस सीरीज के अंदर वांडा और विजन की स्टोरी दिखाई गई थी। वैसे अगर देखा जाए तो इस सीरीज के अंदर काफी कुछ था, जैसे कि इस सीरीज के स्टार्टिंग एपिसोड्स के अंदर काफी अच्छी कॉमेडी थी। शुरुआती एपिसोड्स को ब्लैक एंड व्हाइट में दिखाया गया था। इसमें Marvel ने अपने एक्समैन के कैरेक्टर्स भी दिखाए थे। सीरीज में डार्क होल्ड बुक को इंट्रोड्यूस किया गया था। हमने फाइनल एपिसोड में व्हाइट विजन को देखा था और तो और इस पूरी सीरीज के अंदर फाइट सीन भी बहुत कमाल के थे और शायद इन्हीं सब रीजंस की वजह से इस सीरीज को IMDb के ऊपर 10 आउट ऑफ 7.9 की रेटिंग मिली है। लेकिन इससे भी बढ़कर इस सीरीज के टोमेटो रेटिंग्स 91% की है। Number six the Defenders. तो द डिफेंडर्स साल 2017 की एक बहुत ही पॉपुलर Marvel सीरीज है, जो कि वैसे उस टाइम तो नेटफ्लिक्स के ऊपर डाली गई थी, लेकिन अब Marvel की सारी सीरीज आपको डिज्नी प्लस के ऊपर मिल जाएंगी और ये द डिफेंडर्स भी उन्हीं में से एक है। द डिफेंडर सीरीज के अंदर हमें बेसिकली एक पूरी टीम दिखाई गई है, जो कि सुपर हीरोज की एक ऐसी टीम है जिसके अंदर टोटल चार मेंबर्स हैं एंड ये मेंबर्स हैं Jessica Jones, Luke Cage, Danny Rand और डेयरडेविल यानी कि अपना मैट मर्डॉक। एंड इस द डिफेंडर सीरीज के अंदर ये चारों सुपर हीरोज एक साथ आते हैं और पूरे न्यूयॉर्क सिटी को क्राइम से प्रोटेक्ट करते हैं। सीरीज की IMDb रेटिंग 7.2 की है एंड इसके साथ ही इसकी रोटन टोमेटोज की रेटिंग 78% की है, जो कि काफी अच्छी मानी जा सकती है। Number five Werewolf by Night. तो Werewolf by Night basically Marvel की तरफ से आने वाली एक मिनी सीरीज है, जो कि रिलीज हुई थी साल 2022 के अंदर। ये मिनी सीरीज या फिर यूं कहें ये शॉर्ट फिल्म पूरी तरह से एक्शन और हॉरर से भरी हुई है और इसमें भी खास बात तो ये है कि ये पूरी सीरीज ब्लैक एंड व्हाइट में है और ये सीरीज कलरफुल तब होती है जब इस सीरीज की एंडिंग आती है। लेकिन हालांकि अभी के टाइम पर इस सीरीज को कलर प्रिंट में भी रिलीज कर दिया गया है, सो इसीलिए अगर आप सभी इसे कलर में देखना चाहते हैं तो आप वो भी डिज्नी प्लस के ऊपर बड़े आराम से देख सकते हैं। वेयरवुल्फ बाय नाइट जब रिलीज हुई थी तब इसे काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। हालांकि अगर रिस्पॉन्स के साथ ही अगर इसके रेटिंग्स की बात की जाए तो इसे IMDb पर 7.1 की रेटिंग और रोटन टोमेटोज के ऊपर 89% की रेटिंग मिली है।
नंबर फोर मून नाइट। तो मेरे हिसाब से मून नाइट Marvel की सबसे बेहतरीन टीवी सीरीज में से एक है। मून नाइट सीरीज रिलीज हुई थी साल 2022 के अंदर और अभी तक सिर्फ इसका एक ही सीजन रिलीज हुआ है। हालांकि अगर बात करें सीरीज की स्टोरी की तो सीरीज के अंदर हमें मार्क स्पेक्टर नाम के एक ऐसे आदमी की स्टोरी दिखाई गई है जो कि न सिर्फ मल्टीपल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर से जूझ रहा है, बल्कि इसके साथ ही वो इजिप्शियन गॉड खोंशु का अवतार भी है, जिस वजह से जरूरत पड़ने पर वो अपनी पर्सनैलिटी को चेंज करके खुद को एक सुपर हीरो बना सकता है। एंड इसी सुपर हीरो का नाम है मून नाइट। इस पूरी सीरीज के अंदर मून नाइट के साथ साथ इजिप्शियन माइथोलॉजी को भी काफी अच्छे से दिखाया गया है। और इसके साथ ही अगर बात करें सीरीज की रेटिंग्स की तो IMDb ने इसे 7.3 की रेटिंग्स दी है और वहीं पर रोटन टोमेटोज के ऊपर इसकी रेटिंग 86% की है। नंबर थ्री डेयरडेविल। तो डेयरडेविल साल 2015 की Marvel सीरीज है एंड अगर इसके सीजन्स की बात करें तो इसके अब तक टोटल तीन सीजन्स आ चुके हैं। और वैसे तो डेयरडेविल के ऊपर एक सीरीज MCU भी प्लान कर रहा है, लेकिन हाँ जब तक वो सीरीज नहीं आ जाती तब तक के लिए हमारी लिस्ट के अंदर ये पुरानी वाली डेयरडेविल सीरीज ही रहेगी। डेयरडेविल सीरीज के अंदर हमें स्टोरी दिखाई गई है डेयरडेविल नाम के एक सुपर हीरो की। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये डेयरडेविल एक ऐसा सुपर हीरो है जो कि अपनी आंखों से कुछ देख तो नहीं सकता, लेकिन तब भी इसकी सेंसिंग पावर इतनी ज्यादा है कि ये अपने आसपास की हर एक चीज को सेंस कर सकता है। और क्योंकि ये लड़ने में बहुत ही एक्सपर्ट है, इसीलिए ये अपने दुश्मनों को सिर्फ सेंस करके उनसे बड़े आराम से निपट सकता है। एंड इसके भी ऊपर इस सीरीज की खास बात यही है कि इस सीरीज के एक्शन सीन्स बहुत ही कमाल के हैं, यकीन नहीं होता तो आप खुद ही देख सकते हैं। और इन सबके भी ऊपर ये सीरीज पूरी तरह से आर रेटेड है और शायद इन्हीं सब की वजह से इस सीरीज की रेटिंग IMDb के ऊपर 8.6 की है और रोटन टोमेटोज के ऊपर 92% की। Number two Marvel what if. तो what if यानी कि Marvel what if series Marvel की काफी लेटेस्ट सीरीज है जिसके अब तक टोटल दो सीजन आ चुके हैं। Marvel what if start हुई थी साल 2021 में और अभी हाल ही में यानी कि साल 2023 के अंदर ही इसका सीजन टू आया था। और इन दोनों सीजन के अंदर टोटल नाइन नाइन एपिसोड्स थे। Marvel ने अब तक जितनी भी टीवी सीरीज निकाली है उन सब में से Marvel की what if series काफी ज्यादा पॉपुलर है। और ऐसा इसीलिए क्योंकि Marvel what if के हर एक सीजन के अंदर लगभग हमें हर एक नई चीज दिखाई जाती है और इसके भी ऊपर what if के अंदर हमें हर बार किसी न किसी नए यूनिवर्स को दिखाया जाता है, जिस वजह से हम न सिर्फ नए नए कैरेक्टर्स को देखते हैं बल्कि उसके साथ ही हम पुराने कैरेक्टर्स के भी कई सारे न्यू वर्जन्स को जानते हैं। और इनके भी ऊपर what if series की सारे एपिसोड्स की स्टोरी इतनी कमाल की होती है कि उनके बारे में तो कहना ही क्या। एंड यही वो रीजन है जिस वजह से IMDb के ऊपर इसकी रेटिंग 7.4 की है। लेकिन Marvel what if के अलावा एक और ऐसी सीरीज है जो कि ना सिर्फ what if से ज्यादा पॉपुलर है बल्कि उसके साथ ही उसे Marvel की अब तक की सबसे बेस्ट सीरीज मानी जाती है एंड वो टीवी सीरीज है नंबर वन लोकी। तो लोकी सीरीज भी ठीक Marvel what if की तरह ही साल 2021 से स्टार्ट हुई थी और इसके भी टोटल दो सीजन हैं जिनमें से सेकंड सीजन 2023 के अंदर आया था। लोकी सीरीज के अंदर हमें स्टोरी दिखाई गई है अपने थॉर के भाई लोकी की एंड बेसिकली यहाँ पर लोकी के जरिए हमें लोकी की पूरी जर्नी के साथ साथ MCU के मल्टीवर्स को भी काफी अच्छे से समझाया गया है। इनके अलावा लोकी के दोनों सीजन के अंदर काफी कमाल की चीजें दिखाई गई हैं, जैसे कि लोकी सीरीज में लोकी के कई सारे वेरिएंट्स हैं, उसकी फीमेल वेरिएंट है, लोकी सीरीज में टीवी है, कैंग के वेरिएंट्स हैं और यहाँ तक कि इसी सीरीज के अंदर लोकी के एक विलन से एक हीरो बनने की जर्नी भी है। क्योंकि अगर आप सभी ने लोकी सीजन टू देखा होगा तो अब आपको पता होगा कि अब लोकी पूरे मल्टीवर्स का सबसे पावरफुल कैरेक्टर बन चुका है एंड अब वो लोकी है जो कि सारे टाइमलाइंस को पावर भी दे रहा है। एंड इसीलिए इन्हीं सारी चीजों की वजह से लोकी सीरीज को Marvel की अब तक की सबसे बेस्ट सीरीज मानी जाती है।
अगर बात से एग्री करते हो तो कमेंट्स के अंदर लोकी जरूर लिखना, और हाँ कुंफू पांडा वाले कुंफू पांडा तो लिख ही देना। तो दोस्तों ये थी वीडियो Marvel के टॉप टेन सबसे बेहतरीन सीरीज के ऊपर। आप सभी को ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स के अंदर जरूर बताएं, और अगर आप सभी का कोई और रिकमेंडेशन हो तो वो भी मुझे कमेंट्स के अंदर बता सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी के अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करना चाहते हैं तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, एंड आप सभी इसी तरह से हंसते और मुस्कुराते रहें। और जैसा कि मैं वीडियो के स्टार्टिंग में भी बता चुका हूँ कि अगर आप सबको कुंफू पांडा के ऊपर वीडियोस देखनी हो तो कमेंट्स में कुंफू पांडा भी जरूर लिखें। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे ऐसे किसी और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।